आज इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि किस तरह से हम Tally Prime में अगर हम बिजनेस में कार ले रहे हैं और उस कार का लोन का अमाउंट हर महीने बैंक से पेड कर रहे हैं, जिसको बोलते हैं एमआई पेड करना, तो उसका एंट्री किस तरह से हम करेंगे तो उसी को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो उससे पहले हमारे पास कुछ क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन को समझ लेते हैं, फिर उसके बाद जस्ट हम एंट्री करेंगे। तो जैसे कार लोन से रिलेटेड हमारे पास कुछ क्वेश्चन है, जैसे फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है कि एक चार दो हज़ार चौबीस को बिजनेस स्टार्ट हो रहा है हमारे पास, क्या capital just S B I money in S B I bank दस लाख और H D F C bank में दस लाख, ठीक है। मतलब हम हमारे पास बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं एस बी आई बैंक में दस लाख रुपए जमा करके और H D F C bank में दस लाख रुपए जमा करके। सेकेंड हमारे पास है कि लेजर हमको कुछ बनाना है। और थर्ड क्वेश्चन हमारे पास क्या हो रहा है कि purchase car from Gupta Motors, हम यहाँ पर कार परचेस कर रहे हैं किससे, गुप्ता मोटर्स हम कार खरीद रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम कार खरीद रहे हैं जिसमें हमारे पास गुप्ता मोटर्स का नाम यहाँ पर दिया और नीचे हमारा नाम दिया हुआ है। हम यहाँ पास कार कितना एक पीस खरीद रहे हैं, कितना का, तो छह लाख पचास हजार का, जिसमें यहाँ पास इंश्योरेंस भी जोड़कर टोटल यहाँ टैक्सेबल वैल्यू हुआ है छह लाख सत्तर हजार तिरालीस और जस्ट टैक्स वैक्स ऐड करके टोटल अमाउंट जो हो रहा है सात लाख नब्बे हजार छह सौ इक्यावन रुपये का हम यहाँ पास कार परचेज कर रहे हैं। और यहाँ उससे रिलेटेड कुछ नोट्स भी दिया हुआ है और जस्ट यहाँ पर जो एम आई पैड कर रहे हैं, आई पैड कर रहे हैं, उसका यहाँ पर क्वेश्चन दिया हुआ है। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में कि किस तरह से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे, किस तरह से कार लोन का एंट्री होगा। तो जस्ट हम अपना टैली ओपन कर लिए, यहाँ ऑलरेडी पहले से हमारे पास कंपनी बन चुका है, जीएसटी भी एप्लीकेबल है क्योंकि यहाँ पर जीएसटी का भी हमारा काम है। क्वेश्चन हमारे पास है क्या है कि एक चार दो हज़ार चौबीस को business started capital by depositing money in SBI bank दस लाख एंड एचडीएफसी बैंक दस लाख, ठीक है। मतलब यहाँ पास एसबीआई बैंक में दस लाख और एचडीएफसी बैंक में दस लाख मनी डिपॉजिट करके हम क्या कर रहे हैं, बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, कैपिटल स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। मतलब यहाँ पास कैपिटल लगा रहे हैं किसमें, एसबीआई बैंक में दस लाख और एचडीएफसी बैंक में दस लाख रुपए जमा करके। तो जस्ट इसका एंट्री जो हमारा क्या उसमें होगा, रिसिप्ट वाउचर में एंट्री होगा, ठीक है। तो जस्ट हम यहाँ पास वाउचर में आ जाते हैं। वाउचर में आने के बाद receipt voucher F six button press करेंगे तो यहाँ पास हमारे पास रिसिप्ट वाउचर आ चुका। अब ये किस डेट में हो रहा है, तो एक चार दो हजार चौबीस। तो यहाँ पास एफ टू बटन दबाएंगे और यहाँ डेट हम सही करेंगे एक चार दो हजार चौबीस, ठीक है। क्रेडिट में हमारे पास क्या हो जाएगा, कैपिटल। कैपिटल का लेजर नहीं बना है तो हम बना लेते हैं। ऑल्ट सी करते हुए हम यहाँ पास कैपिटल का लेजर बनाएंगे, कैपिटल का लेजर बनाएंगे और यहाँ पास इसको हम डालेंगे किसमें, कैपिटल अकाउंट में डालेंगे कैपिटल के लेजर को, ठीक है। और जस्ट एंटर करते हुए जिसको करेंगे हम यहाँ पास क्या, एक्सेप्ट। कितना हम यहाँ पास कैपिटल लगा रहे हैं, तो बीस लाख रुपए का लगा रहे हैं। तो जस्ट हमको यहाँ पास बीस लाख अमाउंट डाल लेना है, ठीक है।
बीस लाख अमाउंट। अब जस्ट यहाँ पास डी आर हमारे पास क्या हो जाएगा, एस बी आई बैंक में हम दस लाख रुपए जमा कर रहे हैं और एच डी एफ सी बैंक में दस लाख रुपए जमा कर रहे हैं। तो डी आर में हम यहाँ पास S B I bank choose कर लेते हैं, लेजर बनाएंगे ऑल्ट सी और यहाँ कर लेते हैं एस बी आई बैंक और इसको डालेंगे किसमें, तो बैंक अकाउंट में हम यहाँ पास डालेंगे और जस्ट, अ, यहाँ पास बाकी का डिटेल फिल करते हुए इसको करेंगे एक्सेप्ट और एस बी आई बैंक में हम डाल रहे हैं कितना, दस लाख रुपए हम यहाँ पास एस बी आई बैंक में डाल रहे हैं, ठीक है। तो दस लाख यहाँ पास हो गया एस बी आई बैंक में। और नेक्स्ट हम यहाँ पास ऑल्ट सी करते हुए एच डी एफ सी बैंक बनाएंगे, इसको डालेंगे बैंक अकाउंट में, बाकी का डिटेल यहाँ डालते हुए जस्ट इसको करेंगे एक्सेप्ट और बाकी जो अमाउंट है यहाँ पास दस लाख एच डी एफ सी बैंक में हो चुका। एंटर करते हुए जस्ट इसको हम करेंगे एक्सेप्ट, ठीक है। तो ये हमारे पास कैपिटल का एंट्री हो चुका है जिसमें हम एच डी एफ सी बैंक में दस लाख और एस बी आई बैंक में दस लाख रुपए पैसा जमा किए, ठीक है। अब यहाँ पर सेकेंड हमारे पास क्वेश्चन क्या है कि लेजर क्रिएट करना है, यहाँ पास कुछ लेजर है जिसको हमको बनाना है। तो इसको बनाने के लिए जस्ट हम वापस गेट ऑफ टैली में आकर क्रिएट में आएंगे और यहाँ जस्ट लेजर में आएंगे और यहाँ पर फर्स्ट जो हमको लेजर बनाना है क्या, गुप्ता मोटर्स का लेजर बनाना है, इसको डालेंगे सैंडी क्रेडिटर्स में, ठीक है। तो जस्ट गुप्ता मोटर्स का हम यहाँ पर लेजर बना लिए, इसको डालेंगे किसमें, सैंडी क्रेडिटर्स, क्योंकि इससे हम कार परचेस करेंगे, ठीक है। और बाकी यहाँ पास एंटर करते हुए आगे बढ़ेंगे, यहाँ पास इसका जीएसटी नंबर डालेंगे, यहाँ बिल में इसका जीएसटी नंबर यहाँ पास दिया हुआ है, तो जस्ट इसको हम कर लेते हैं कॉपी और यहाँ कर लेते हैं पेस्ट और इंटर करते हुए जस्ट इसको हम कर लिए एक्सेप्ट, ठीक है। नेक्स्ट लेजर हमको जो बनाना है क्या है, आ, कार अकाउंट, ठीक है। इसको डालेंगे फिक्स असेस्ट में और इस पर अठारह परसेंट जीएसटी को एप्लीकेबल करना है। तो जस्ट हम यहाँ बना लेते हैं कार अकाउंट, इसको डालेंगे फिक्स असेस्ट और यहाँ से जीएसटी हमको यस करना है, सेट अल्टर जीएसटी डिटेल, इस ऑप्शन को हम यस करेंगे, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में हम डाल लेते हैं कार, एचएसएन कोड यहाँ पास दिया हुआ है बिल में, तो एचएसएन कोड यहाँ पास ये रहा, इसको हम कर लेते हैं कॉपी और कर लेते हैं यहाँ पास पेस्ट। नेचर ऑफ ट्रांजेक्शन में हमको सिलेक्ट करना है क्या, परचेस टैक्सेबल हमको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। नेचर ऑफ गुड्स में हमको नॉट एप्लीकेबल सेलेक्ट करना है और यहाँ टैक्सेबिलिटी हमारा टैक्सेबल होना चाहिए और जस्ट कितना है अठारह परसेंट जीएसटी है, तो जस्ट एंटर करते हुए हम करेंगे इसको क्या, और यहाँ से गुड्स सेलेक्ट कर लेते हैं और एंटर करते हुए जस्ट इसको करेंगे हम एक्सेप्ट, ठीक है। नेक्स्ट हमको लेजर क्या बनाना है, तो H D F C car loan account ये हमको बनाना और इसको डालेंगे सिक्योर लोन में, मतलब यहाँ पास जो कार लोन ले रहे हैं, ठीक है, उसका लेजर बनाना है, इसका नाम हम दे दिए H D F C car loan, ठीक है। इसका जो मंथली जो पैसा पैड होगा, एम आई पैड होगा, H D F C bank से होगा, इसलिए इसका हम नाम दे दिए H D F C car loan account. इसको हम सिक्योर लोन में डालेंगे, तो जस्ट हम यहाँ डाल लेते हैं H D F C car loan, ठीक है, अकाउंट।
और इसको डालेंगे किसमें, तो सिक्योर लोन में हम यहाँ पास डालेंगे, सिक्योर लोन में डाल दिए और जस्ट एंटर करते हुए बाकी के यहाँ पास करेंगे हम एक्सेप्ट। ये लेजर भी हमारे पास बन चुका। नेक्स्ट हमको बनाना क्या है, नेक्स्ट हमको जो लेजर बनाना है एसबीआई बैंक का, तो एसबीआई बैंक का हम लेजर यहाँ पास ऑलरेडी पहले से बना चुके हैं। नेक्स्ट हमको बनाना है क्या, एचडीएफसी बैंक, तो एचडीएफसी बैंक का भी लेजर हमारे पास बन चुका। और नेक्स्ट हमको जो बनाना है क्या, सीजीएसटी एसजीएसटी, तो जस्ट हम बना लेते हैं यहाँ पर सीजीएसटी, इसको डालेंगे ड्यूटी एंड टैक्सेस में डालेंगे और इसको जीएसटी सेलेक्ट करेंगे। सीजीएसटी हमारा क्या हो जाता है, सेंट्रल टैक्स होता है, और इसको करेंगे एक्सेप्ट। उसी तरह एसजीएसटी बनाएंगे, ड्यूटी एंड टैक्सेस में डालेगा, जीएसटी सेलेक्ट करेंगे और एसजीएसटी हमारा क्या होता है, स्टेट टैक्स, और इसको भी जस्ट हम करेंगे एक्सेप्ट। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास लेजर क्या बनाना है, कैपिटल, कैपिटल का लेजर बन चुका हमारे पास। और नेक्स्ट हमको बनाना है क्या, इंटरेस्ट ऑन कार लोन। ठीक है, यहाँ पास इंटरेस्ट ऑन कार लोन और यहाँ पास इनडायरेक्ट एक्सपेंस में डालेंगे उसको, तो इंटरेस्ट ऑन कार लोन, ठीक, इसको डालेंगे किसमें, तो इनडायरेक्ट एक्सपेंस हम डाल लेते हैं। ठीक है, और जस्ट इंटर करते हुए इसको हम कर लेंगे एक्सेप्ट। ये हमारे पास हो चुका। नेक्स्ट हमारे पास जो लेजर है राउंड अप का है, इनडायरेक्ट एक्सपेंस में डालेंगे राउंड अप और इसको डालेंगे इनडायरेक्ट एक्सपेंस। और यहाँ टाइप ऑफ लेजर में हमको सेलेक्ट करना है क्या, इनवॉइस राउंडिंग, और राउंडिंग मेथड में हमको नॉर्मल राउंडिंग सेलेक्ट करना है और कितना राउंडिंग करेगा तो हम यहाँ वन का लिमिट दे दिए और जस्ट इसको भी हम कर लिए एक्सेप्ट। ठीक है, तो यहाँ पास जितने भी लेजर थे ये लेजर पूरा हमारे पास ये बन चुका। नेक्स्ट हमारे पास जो थर्ड नंबर क्वेश्चन है कि purchase car from Gupta Motors. हम यहाँ पास कार परचेस कर रहे हैं, किससे, गुप्ता मोटर्स से कर रहे हैं हम। ठीक है, और यहाँ पास नीचे हमारे पास नाम दिया हुआ है, हम कार कितना एक क्वांटिटी है और जस्ट कितने का, तो छः लाख पचास हज़ार रुपये का कार खरीद रहे हैं जिसमें इंश्योरेंस जुड़ गया है। और यहाँ पास कितना बीस हज़ार तिरालीस का, तो टोटल टैक्सेबल वैल्यू जो हो रहा है छः लाख सत्तर हज़ार तिरालीस हो रहा है। अब इसमें टैक्स वैक्स ऐड करके यहाँ पास कितना उसका टोटल वैल्यू हो गया, सात लाख नब्बे हज़ार छः सौ इक्यावन रुपये यहाँ पास ये हो चुका। ठीक है, तो हम यहाँ पास कार परचेस कर रहे हैं, तो इस कार परचेस का हम एंट्री करेंगे यहाँ पास। तो जस्ट हम टैली ओपन कर लिए और यहाँ से इसके बटन दबाते हुए पीछे आते हैं, जस्ट वाउचर में आएंगे और यहाँ कार परचेस कर रहे हैं, तो इसका एंट्री हमारा परचेस वाउचर में हो जाएगा। तो एफ नाइन बटन प्रेस करेंगे यहाँ पास क्या, एफ नाइन, यहाँ पर परचेस वाउचर आ चुका। अब यहाँ से इसका मोड हमको चेंज करना है, तो यहाँ देखिए शो करा क्या, चेंज मोड, इसमें जाएंगे। तो एंट्री जो हमको अकाउंटिंग इनवॉइस में करना है, हो सकता है आपके पास क्या आइटम इनवॉइस हो, कुछ इस तरह से हो, तो हमको चेंज मोड में जाना है जिसका शॉर्टकट है कंट्रोल एच, इसमें जाएंगे और अकाउंटिंग इनवॉइस में जाकर हमको मोड इसका चेंज करना है। डेट यहाँ पर चेंज करेंगे, डेट यहाँ पर क्या है दो ग्यारह दो हज़ार चौबीस, तो एफ टू बटन दबाएंगे और यहाँ करेंगे दो ग्यारह। ठीक है, सप्लायर इनवॉइस नंबर, तो यहाँ इनवॉइस नंबर दिया हुआ है, इस इनवॉइस नंबर को हम कर लेते हैं कॉपी और जस्ट यहाँ कर लेते हैं पेस्ट। पार्टी अकाउंट नेम किससे हम खरीद रहे हैं, तो गुप्ता मोटर से खरीद रहे हैं। ठीक है, बाकी एंटर करते हुए जस्ट आगे बढ़ेंगे।
अब यहाँ पास क्या परचेस कर रहे हैं, तो कार परचेस कर रहे हैं यहाँ पास, तो कार का लेजर हम चूज कर लिए। अब कितना का कार परचेस कर रहे हैं, तो यहाँ टोटल जो अमाउंट हो रहा है कितना, सात लाख नब्बे हज़ार छः सौ इक्यावन। तो ये अमाउंट हमको नहीं डालना है, ये अमाउंट डालना है जो टैक्सेबल वैल्यू है। तो इसका टैक्सेबल वैल्यू कितना है, छः लाख सत्तर हज़ार तिरालीस। तो यहाँ डालेंगे छः लाख सत्तर हज़ार तिरालीस, ठीक है, ये हम डाल दिए। अब इस पर टैक्स भी लग रहा है, C G S T, S G S T nine nine percent, तो हम यहाँ से सी जी एस टी सेलेक्ट कर लिए, ठीक है, उसी तरह S G S T select कर लिए, ठीक। और यहाँ पास राउंड अप भी हो रहा है, तो जस्ट आप राउंड अप से सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पास 0.26 का राउंड अप हो गया, तो टोटल देखिए बिल बढ़ रहा है कितना, सात लाख नब्बे हज़ार छः सौ इक्यावन। तो यहाँ पास देखिए हमारे पास शो कर रहा है सात लाख नब्बे हज़ार छः सौ इक्यावन, टोटल वैल्यू यहाँ पास आ चुका, ठीक है। एंटर करते हुए जस्ट इसको हम करेंगे एक्सेप्ट, ये हमारे पास परचेस करने का एंट्री हो चुका। अब यहाँ पास नीचे हमारे पास कुछ नोट भी दिया हुआ है। नोट क्या दिया है कि गुप्ता मोटर्स को हमने सात लाख नब्बे हज़ार छः सौ इक्यावन रुपये में से तीन लाख नब्बे हज़ार छः सौ इक्यावन रुपये एस बी आई बैंक से दिए और बाकी का चार लाख रुपये जो बचा है देने के लिए उसको हम H D F C bank से पाँच साल के लिए सेवन परसेंट इंटरेस्ट से फाइनेंस कराए। मतलब कि बाकी का जो चार लाख रुपए बचा है देने के लिए वह हर महीने पाँच साल तक H D F C bank से इंटरेस्ट के साथ जमा होगा, ठीक है। मतलब टोटल हम यहाँ पर कार कितने का परचेज किए, सात लाख नब्बे हज़ार छः सौ इक्यावन, ठीक है। अब सात लाख नब्बे हज़ार छः सौ इक्यावन में हम उसको कितना दे रहे हैं, तीन लाख नब्बे हज़ार छः सौ इक्यावन रुपये एस बी आई बैंक से दे रहे हैं। बाकी जो बच रहा है चार लाख रुपए उसका हम क्या कर रहे हैं, H D F C bank से फाइनेंस करा रहे हैं पाँच साल के लिए सेवन परसेंट इंटरेस्ट है, ठीक है। तो हम यहाँ पर जो अमाउंट अभी दिए हैं तीन लाख नब्बे हज़ार छः सौ इक्यावन, इसका हम एंट्री करेंगे। तो इसका एंट्री पेमेंट वाउचर में चला जाएगा। तो जस्ट हम यहाँ पास एफ फाइव बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ पेमेंट वाउचर आ जाएगा। अब यहाँ पास जिस डेट में हम परचेस कर रहे हैं दो ग्यारह दो हज़ार चौबीस, उसी डेट में हम पेमेंट कर रहे हैं। तो एफ टू बटन दबाएंगे और यहाँ यहाँ पास यहाँ पास हम दो ग्यारह करेंगे। अब किसको हम पेमेंट कर रहे हैं, तो गुप्ता मोटर्स को हम पेमेंट कर रहे हैं। कितना, तो यहाँ पर जो पेमेंट कर रहे हैं तीन लाख नब्बे हज़ार छः सौ इक्यावन, तो तीन लाख नब्बे हज़ार छः सौ इक्यावन ये हम उतना पेमेंट कर रहे हैं। और जस्ट क्या चीज़ से पेमेंट कर रहे हैं, तो एस बी आई बैंक से, ठीक है। तो हम यहाँ से S B I bank choose कर लिए, ठीक है। और बाकी यहाँ पास एंटर करते हुए हम इसको कर लेंगे एक्सेप्ट। ये एंट्री भी हमारे पास हो चुका जो हम उसको तीन लाख नब्बे हज़ार छः सौ इक्यावन रुपया बैंक से पेड किए, ठीक है। अब यहाँ पास हम यहाँ पास क्या कर रहे हैं कि एक बार हमको रिपोर्ट चेक कर लेते हैं। सबसे पहले इसके बटन दबाते हुए पीछे आएंगे और यहाँ से जस्ट डिस्प्ले मोड रिपोर्ट में आएंगे और अकाउंट बुक्स में जाएंगे, लेजर में, और यहाँ पर गुप्ता मोटर्स को हम सिलेक्ट करते हैं।
तो देखिए गुप्ता मोटर्स हम परचेस किए थे कितना, सात लाख नब्बे हज़ार छः सौ इक्यावन का, ठीक है, जिसको हम पेमेंट किए तीन लाख नब्बे हज़ार छः सौ इक्यावन, तो उसको और पैसा कितना देना है, चार लाख रुपए देना है। यहाँ पर देखिए क्लोजिंग बैलेंस में शो करा है चार लाख रुपए, ठीक है। ये जो चार लाख रुपए है इसको हम फाइनेंस करा रहे हैं एच डी एफ सी बैंक से पाँच साल के लिए, ठीक है। तो हम जो फाइनेंस करा रहे हैं इसका हम एंट्री करेंगे। तो जस्ट वापस हम आ जाते हैं वाउचर में, ठीक है, और फाइनेंस कराने का एंट्री हम करेंगे जनरल वाउचर में। तो एफ सेवन बटन प्रेस करेंगे, जनरल वाउचर आ जाएगा और डेट हमारा वही डेट हो जाएगा जिस डेट में हम परचेज कर रहे हैं, दो ग्यारह दो हज़ार चौबीस। तो एफ टू बटन दबाएंगे और यहाँ करेंगे दो ग्यारह, ठीक है, और बिल नंबर यहाँ इनवॉइस नंबर कुछ भी डाल देते हैं, रिफ्रेश नंबर, और यहाँ पर डी आर में हमारे पास क्या हो जाएगा, गुप्ता मोटर्स हो जाएगा, ठीक है। और कितना का फाइनेंस कराना है, तो चार लाख रुपए का हम यहाँ पर फाइनेंस करा रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पास हमको सिलेक्ट करना क्या है, H D F C car loan account, ये हमको सिलेक्ट करना है, ठीक है, एंटर, ठीक है। मतलब गुप्ता मोटर्स हम जो चार लाख रुपए बच, बच रहा है उसको हम क्या करें, फाइनेंस करा रहे हैं, ठीक है। H D F C car loan जो हम सिक्योर लोन में डाले थे लेजर, वो हमको यहाँ पर से चूज करना है, ठीक है। और बाकी एंटर करते हुए इसको हम करेंगे क्या, ये एंट्री भी हमारे पास हो चुका। फिर से एक बार रिपोर्ट हम चेक करते हैं, इसके बटन दबाते हुए डिस्प्ले मोड रिपोर्ट में और जस्ट अकाउंट बुक्स में और यहाँ लेजर में जाकर गुप्ता मोटर्स को हम सिलेक्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पास यहाँ दोनों बराबर हो चुका, ठीक है। मतलब बाकी के जो चार लाख रुपए हमारा क्या हो जाएगा, ये H D F C bank से ये पर मंथ ये कटेगा हमारा, ठीक है। इसके बटन दबाते हुए हम यहाँ पास आते हैं, बैलेंस शीट एक बार चेक करते हैं। तो बैलेंस शीट में यहाँ पास देखिए यहाँ पास लोन्स लायबिलिटी में चार लाख रुपए शो कर रहा है। यहाँ ऑल्ट के साथ एफ वन बटन प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ पास शो कर रहा है क्या, सिक्योर लोन चार लाख रुपए, मतलब हमको लोन पैड करना है कितना, चार लाख, ठीक है। अब इसका एंट्री करेंगे तो जस्ट इसके बटन दबाते हुए हम आते हैं वाउचर में वापस, ठीक। तो जो फाइनेंस हम कराए थे उसका एंट्री कर चुके। अब नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन क्या है कि यहाँ पास हमारे पास जो फाइनेंस हम कराए थे यहाँ पास पूरा एंट्री हो चुका। अब यहाँ पास देखिए फोर नंबर पे क्वेश्चन क्या है कि दो ग्यारह दो हज़ार चौबीस को first car loan M I paid to H D F C bank, ठीक है। मतलब जो चार लाख रुपए जो लोन, मतलब हमको यहाँ पास कार लोन जो पैड करना है उसका फर्स्ट एम आई यहाँ पास H D F C bank से कट रहा है, ठीक है। तो कितना एम आई हमारे पास बैंक से कटेगा इंटरेस्ट के साथ, उसको हमको पता करने के लिए जस्ट हमको सिस्टम में इंटरनेट कनेक्ट कर लेना है और वहां पर सर्च करना है क्या, एम आई कैलकुलेटर सर्च करना है, ठीक है। एम आई कैलकुलेटर सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद यहाँ से कार लोन चूज करेंगे और यहाँ पास अमाउंट डालेंगे कितना हमको पैड करना है, तो चार लाख पैड करना है। कितना इंटरेस्ट है, तो सेवन परसेंट इंटरेस्ट है। कितना साल के लिए, पाँच साल के लिए, ठीक है। इतना डालते यहाँ पास लोन का अमाउंट आ जाएगा कि यहाँ पर जो लोन एम आई है हमको सात हज़ार नौ सौ बीस पर मंथ हमको पैड करना है पाँच साल तक, जिसमें टोटल इंटरेस्ट पेबल हमारा जाएगा पचहत्तर हज़ार दो सौ उनतीस और टोटल पेमेंट हमारा जो जाएगा चार लाख पचहत्तर हज़ार दो सौ उनतीस जाएगा, ठीक है। और डिटेल देखने के लिए नीचे आएंगे तो यहाँ पास जो हम पाँच साल तक जो पैड करेंगे उसका अमाउंट यहाँ पास ये शो करेगा, ठीक है। तो देखिए चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, ये पाँच साल का पूरा रिकॉर्ड शो कर रहा है। दो हज़ार चौबीस में, दो हज़ार चौबीस यहाँ पर जो शो कर रहा है इसका जो प्लस का आइकन है इसको सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ देखिए दो हज़ार चौबीस में दो मंथ का हमको पैड करना है, नवंबर और दिसंबर का। तो नवंबर में कितना अमाउंट हमको पैड करना है यहाँ पर शो कर रहा है। तो देखिए नवंबर में प्रिंसिपल अमाउंट कितना पैड करना है पाँच हज़ार पाँच सौ सतासी और इंटरेस्ट कितना दो हज़ार तीन सौ तैंतीस। तो टोटल ये दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा सात हज़ार नौ सौ बीस। तो सात हज़ार नौ सौ बीस नवंबर मंथ का एम आई हमारा H D F C bank से कटेगा, जिसमें हमारे पास प्रिंसिपल अमाउंट जाएगा। प्रिंसिपल अमाउंट मतलब क्या कि लोन का अमाउंट पाँच हज़ार पाँच सौ सतासी लोन का अमाउंट कटेगा और दो हज़ार तीन सौ तैंतीस इंटरेस्ट, ठीक है। टोटल सात हज़ार नौ सौ बीस हमारे पास एम आई ये पैड होगा H D F C bank से, ठीक है। तो यहाँ पास क्वेश्चन हमारे पास क्या है कि दो ग्यारह दो हज़ार चौबीस को first car loan E M I paid to H D F C bank. H D F C bank से हमारा क्या हो रहा है कि फर्स्ट एम आई पैड हो रहा है कार लोन का, ठीक है। तो इसका एंट्री हम यहाँ पास पेमेंट वाउचर में करेंगे तो just F two button press, तो जस्ट हम यहाँ पास एफ आई बटन प्रेस करेंगे तो पेमेंट वाउचर आ जाएगा। और डेट यहाँ पास हमारे पास क्या है दो हज़ार ग्यारह, तो डेट हमारे पास क्या है दो ग्यारह दो हज़ार चौबीस। तो जस्ट हम यहाँ पास एफ टू बटन प्रेस करते हुए डेट डालेंगे दो ग्यारह। और डी आर में हमको सेलेक्ट करना है, यहाँ पास क्या है H D F C car loan account हमको सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पास प्रिंसिपल अमाउंट हमारा कितना जा रहा है, तो प्रिंसिपल अमाउंट यहाँ पास दिया हुआ है, हमको चेक करना है। यहाँ पास देखिए नवंबर मंथ में यहाँ पास हमारे पास प्रिंसिपल अमाउंट है पाँच हज़ार पाँच सौ सतासी, तो इसको हमको यहाँ पास डालना है, तो पाँच हज़ार पाँच सौ सतासी, ठीक है। और फिर से हम यहाँ पास डी आर करेंगे और यहाँ पास प्रिंसिपल अमाउंट के साथ हमारा क्या इंटरेस्ट भी पैड होगा, तो interest on car loan choose करना है। इंटरेस्ट कितना यहाँ पास होगा तो दो हज़ार तीन सौ तैंतीस, तो यहाँ करेंगे दो हज़ार तीन सौ तैंतीस, ठीक है। एंटर करेंगे और यहाँ जो पैसा कटेगा किससे कटेगा तो H D F C bank से कटेगा। तो जस्ट यहाँ पास H D F C bank हमको चूज करना है, तो एच डी एफ सी बैंक, ठीक है। मतलब H D F C bank से कितना कट रहा है सात हज़ार नौ सौ बीस, जिसमें प्रिंसिपल अमाउंट पाँच हज़ार पाँच सौ सतासी और इंटरेस्ट कितना जा रहा है दो हज़ार तीन सौ तैंतीस। ये फर्स्ट एम आई पैड हो रहा है नवंबर मंथ का, ठीक है। बाकी एंटर करते हुए इसको हम करेंगे एक्सेप्ट, ये एंट्री हमारे पास ये हो चुका, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पास क्वेश्चन है कि फाइव नंबर क्वेश्चन की दो बारह दो हज़ार चौबीस को second car loan E M I paid to H D F C bank. यहाँ पर सेकंड एम आई पैड हो रहा है H D F C bank से, कब? यहाँ पास बारह मंथ मतलब दिसंबर मंथ का। तो दिसंबर मंथ का कितना पैड हो रहा है तो यहाँ से हम एम आई कैलकुलेटर में देख सकते हैं। तो देखिए दिसंबर मंथ का दिखा रहा है कि पाँच हज़ार छः सौ बीस प्रिंसिपल अमाउंट है, मतलब लोन का अमाउंट है, और इंटरेस्ट कितना है दो हज़ार तीन सौ एक। तो टोटल अमाउंट सात हज़ार नौ सौ बीस रुपया यहाँ पास दिसंबर मंथ का यहाँ पास कट रहा है।
तो फिर से इसका एंट्री हम पेमेंट वाउचर में करेंगे, डेट सही करेंगे, एफ टू बटन, और यहाँ पर दो बार हम डेट डाल लिए। फिर से हम सेलेक्ट करेंगे H D F C car loan account और यहाँ पर प्रिंसिपल अमाउंट कितना है, तो प्रिंसिपल अमाउंट है 5620, ये हमको डालना है, तो 5620 हम डाले, ठीक है। और फिर से यहाँ डी आर करेंगे और यहाँ से इंटरेस्ट भी जा रहा है तो interest on car loan choose करेंगे। इंटरेस्ट कितना जा रहा है यहाँ से, तो इंटरेस्ट है 2301, तो जस्ट हम यहाँ पर टाइप करेंगे 2301, ठीक है। और यहाँ पर किससे जा रहा है, तो H D F C bank से जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर 7921 मतलब 20 यहाँ पर एक राउंड फिगर ले लिया है। H D F C car loan यहाँ पर 5620 लोन का अमाउंट, प्रिंसिपल अमाउंट मतलब, और इंटरेस्ट 2301, ठीक है। तो यहाँ पर सेकेंड एम आई हमारा H D F C bank से ये पैड हो चुका है, ये एंट्री हम कर चुके हैं, ठीक है। एक बार रिपोर्ट हम चेक करते हैं, इसके बटन दबाते हुए पीछे आते हैं, जस्ट बैलेंस शीट में आएंगे यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पास ऑल्ट प्लस एफ वन करेंगे तो देखिए यहाँ पर शो कर रहा है हमारे पास जो भी एम आई पैड हो रहा है 4 लाख में माइनस होते जा रहा है। देखिए अभी कितना बचा है देने के लिए, तीन लाख अट्ठासी हजार सात सौ तिरानवे रुपये यहाँ पास बचा हुआ है, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन क्या है कि 6 नंबर दो एक दो हज़ार पच्चीस third car loan M I paid to H D F C bank, ठीक है। यहाँ पास थर्ड एम आई पैड हो रहा है H D F C bank से, कब, जनवरी मंथ का। तो जस्ट इसका एंट्री भी हम पेमेंट वाउचर में करेंगे, इसके बटन दबाते हुए पीछे आते हैं, जस्ट वाउचर में गए और यहाँ से फिर से पेमेंट वाउचर चूज कर लेंगे और डेट हम करेंगे कब का, एक एक दो हज़ार पच्चीस, यहाँ पर दो डेट यहाँ पर कब का है, दो एक दो हज़ार पच्चीस, तो दो एक डालेंगे 2025। और यहाँ से फिर से हम सेलेक्ट करेंगे H D F C car loan account. अब यहाँ पर कितना पैड करना है 2025 का जनवरी मंथ का, तो यहाँ देखिए दो हज़ार चौबीस का नवंबर दिसंबर का तो कार लोन 2024 का तो एम आई पैड हो गया नवंबर एंड दिसंबर का, अब जनवरी का चालू हो रहा है। तो देखिए 2025 में यहाँ पर प्लस का आइकन दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पास जनवरी मंथ का आ जा रहा है कि जनवरी मंथ में हमको जो प्रिंसिपल अमाउंट पैड करना है कितना, पाँच हजार छः सौ तिरपन, ये प्रिंसिपल अमाउंट मतलब लोन का अमाउंट हमको पैड करना है और इंटरेस्ट देना है कितना, दो हजार दो सौ अड़सठ, टोटल सात हजार नौ सौ बीस। तो जनवरी मंथ का पाँच हजार छः सौ तिरपन ये हमको यहाँ पास देना है, तो पाँच हजार छः सौ तिरपन, पाँच हजार छः सौ तिरपन, ठीक है। फिर से यहाँ दिया टाइप करके और इंटरेस्ट भी हम दे रहे हैं तो इंटरेस्ट चूज कर लेंगे, interest on car loan. Interest कितना जा रहा है जनवरी मंथ का, तो इंटरेस्ट जो जा रहा है यहाँ पास दो हज़ार दो सौ अड़सठ, ठीक है, दो हज़ार दो सौ अड़सठ हम यहाँ पास टाइप करेंगे, दो हज़ार दो सौ अड़सठ, ठीक है। किससे हो रहा है, तो H D F C bank से ये हो रहा है, ठीक है। यहाँ पास हो गया सात हज़ार नौ सौ इक्कीस, जिसमें हमारे पास पाँच हज़ार छः सौ तिरपन।
प्रिंसिपल अमाउंट हो गया और इंटरेस्ट दो हज़ार दो सौ अड़सठ, ठीक है। बाकी इंटर करते हुए जस्ट इसको हम करेंगे क्या, एक्सेप्ट। तो ये एंट्री हमारे पास जितने भी था ये कंप्लीट हो गया। उसी तरह बाकी के जो भी एम आई पैड हो रहा है इसी तरीके से हम एंट्री करते जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर हम रिपोर्ट चेक करेंगे बैलेंस शीट में, ऑल्ट प्लस एफ वन करेंगे तो यहाँ पास जो भी एम आई पैड होगा पर मंथ, यहाँ लोन का अमाउंट कम होते जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्या कर सकते हैं कि कार लोन का एंट्री हम कर सकते हैं जो भी हमारे बैंक से ये एम आई पैड हो रहा है। तो I hope वीडियो को समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.